नमस्कार दोस्तों, brickhomes में आपका एक बार फिर से स्वागत है और मैं हर्ष होटवाल आज आपके लिए फिर से ले आया हूं एक 2 BHK पैंसठ गज का बहुत ही शानदार अमेजिंग फ्लैट। फ्लैट देखने से पहले देखते हैं बिल्डिंग का फ्रंट एलिवेशन, थोड़ा सा इसका लोकेशन, मेट्रो के डिस्टेंस और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं अपना ये बहुत ही शानदार और खूबसूरत सा फ्लैट। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपना फ्रंट एलिवेशन देखने। तो दोस्तों कैसा लगा आपको मेरा बिल्डिंग का फ्रंट एलिवेशन? आशा, आशा करता हूं कि आपको ये बहुत पसंद आया होगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों देखते हैं अपना ड्राइंग एरिया। सबसे पहले फ्लैट के अंदर, फ्लैट के ड्राइंग एरिया दिखाने से सबसे पहले, दिखाने से पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा पूरा अपना ड्राइंग एरिया। ड्राइंग एरिया की अगर मैं आपसे बात करता हूं तो ड्राइंग एरिया में इजीली अपने पास फाइव सीटर सोफा मैंने यहाँ पे इजीली प्लेस किया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा फाइव सीटर सोफा को मैंने प्लेस किया हुआ है। इसी के साथ साथ फाइव सीटर सोफा के साथ यहाँ पे मैं आपको दे रहा हूँ पूरा बहुत ही बिग साइज अलमीरा का प्रोविजन। ये देख सकते हैं बहुत ही बिग साइज अलमीरा का प्रोविजन यहाँ पे आपको दे रहा हूँ। ठीक है, साथ ही साथ इसमें स्टोरेज की अगर मैं बात करता हूँ तो ऊपर भी मेरे पास इजीली स्टोरेज मिल जाती है। ठीक है दोस्तों, ये तो था मेरा ड्राइंग एरिया में अलमीरा और सोफे के सेटिंग। अब चलते हैं इसके एलईडी पैनल की साइड। तो चूंकि मेरा सोफा यहाँ पे फाइव सीटर लगा है तो पैनल इसके ठीक सामने आना चाहिए। तो दोस्तों वही चीज मैं आपको यहाँ दिखाने जा रहा हूँ कॉन्सेप्ट। सोफे के सामने बिल्कुल एलईडी पैनल मेरा लगा हुआ है, बहुत ही बड़े और बिग साइज का एक एलईडी पैनल यहाँ पे लग गया है हमारे पास। ठीक है, इसी के साथ साथ अब चलते हैं दोस्तों अपने वॉलपेपर की तरफ। वॉलपेपर यानी कि वॉशेबल वॉलपेपर, बहुत ही शानदार और बहुत ही मतलब एक कंट्रास्ट कलर के अंदर हम लोगों ने यहाँ पे वॉलपेपर का यूज किया है, जो कि वॉशेबल वॉलपेपर है, डायमंड कटिंग का वॉलपेपर है अपने पास। ठीक है, इस वॉलपेपर की खूबसूरती को चार चांद लगा रहा है अपना ये शोकेस, जो हमने एक छोटा सा वुड का काम किया हुआ है यहाँ पे, छोटा सा अपना वुड का काम करा रखा है, जिसके अंदर हमने छोटे छोटे अपने गिफ्ट आइटम्स को सजा रखा है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी फॉल सीलिंग के डिजाइन की। फॉल सीलिंग के डिजाइन का अगर मैं बात करूं तो फॉल सीलिंग के डिजाइन जो है इस पूरे फ्लैट की खूबसूरती में चार चांद लगा रहा है आपके सामने। यहाँ देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरत तरीके से हमने इसको सजाया, blue light and white light से इसको बहुत खूबसूरती से हमने सजाया हुआ है।
इसी के साथ साथ इस फ्लैट के अंदर मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि हमने जो नीचे काम किया है वो किया है डिजिटल विट्रीफाइड टाइल्स का। यहाँ देख सकते हैं पूरी प्रॉपर डिजिटल विट्रीफाइड टाइल्स जिनकी शाइन खत्म नहीं होगी दोस्तों, जितना आप इसके साथ सफाई करेंगे उतनी ज्यादा ये चमकेंगी। तो दोस्तों अभी आपने देखा मेरा पूरा कंप्लीटली ड्राइंग एरिया, लेकिन अब चलते हैं इस घर के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट की तरफ। इंपॉर्टेंट पार्ट यानी कि हमारे घर की गृहिणियों की जान, यानी कि किचन। इस घर का किचन, किचन की अगर मैं बात करूं तो किचन बहुत ही शानदार है। कंप्लीटली इटालियन मॉडुलर किचन आपको मैं यहाँ देने वाला हूं, जिसमें मैं आपको, अ, पाँच, चार से पाँच बास्केट्स देने वाला हूं प्योर एसएस की, और साथ ही साथ चिमनी देने वाला हूं, आरओ गीजर के प्रोविजन देने वाला हूं, यानी कि बहुत कुछ है, लेकिन मेरे बताने से नहीं, वो दिखाने से बात बनेगी। तो एक बार मैं आपको दिखाना चाहूंगा अपना स्पेशल, स्पेशियस और कंप्लीटली इटालियन मॉडुलर किचन। तो आइए देखते हैं। तो जो बताया था, जैसा बताया था, जहां बताया था और जितना बताया था, वो सब वहां वैसा और उतना ही देने के लिए मैं आ गया हूं अपने किचन एरिया में। तो मेरे घर की गृहिणियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने किचन के अंदर, यानी कि इटालियन मॉडुलर किचन के अंदर। बहुत ही शानदार स्पेस है इसके अंदर, ठीक है। पैंसठ गज के फ्लैट के अंदर किचन जो है पूरा कंप्लीटली इटालियन मॉडुलर आ जाता है अपने पास, जिसमें मैंने जैसे आपको बताया था चिमनी का प्रोविजन यहाँ पे कंप्लीटली आपको दे रहा हूं मैं। पांच, चार से पांच कंप्लीटली प्योर एसएस के बास्केट्स यहाँ पे आपको दे रहा हूं मैं। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे इस तरीके से चार से पांच कंप्लीटली आपको इटालियन मॉडुलर, अ, कंप्लीटली एसएस के बास्केट्स यहाँ पे दे रहा हूं मैं आपको। साथ ही साथ मैं आपको दे रहा हूं यहाँ पे आरओ और गीजर के दोनों प्रोविजन, आपके सेपरेट आरओ और गीजर यहाँ लग जाते हैं। यहाँ पे मैं इनके टैप दे रहा हूं, यहाँ देख सकते हैं आप ये, ठीक है। तो ये तो था अपना पूरा किचन एरिया। अब चलते हैं हम अपने कॉमन वॉशरूम में। कॉमन वॉशरूम के साइज की अगर मैं बात करता हूं तो पूरा स्क्वायर हमें चाहिए होता है दोस्तों, जैसा बताया वैसा ही दूंगा, बिल्कुल उसी तरीके का दूंगा। तो गाइस आ चुके हैं कॉमन वॉशरूम में, स्क्वायर साइज के वॉशरूम में, जैसे बताया था मैंने उसी तरीके से पूरा स्क्वायर मेरा वॉशरूम आ जाता है। यहाँ पे वॉशरूम की मैं बात करूं, इसकी ब्यूटी की मैं बात करूं, तो यहाँ पे जो हमने इसको सजाया है, सजाया है वो पूरा वॉल टू वॉल टाइल्स से सजा रखा है। यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ पे पूरा वॉल टू वॉल मेरे पास टाइल्स आ रहे हैं। यहाँ टाइल्स के साथ साथ यहाँ पे मैं अगर आपको दिखाना चाहता हूँ, जैसे मैं इसके अंदर फैसिलिटी की बात करता हूँ, तो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा इसका शावर पॉइंट। शावर पॉइंट इसके पास अपने पास बहुत स्क्वायर आ जाता है, बहुत बढ़िया शावर पॉइंट आ रहा है। इसी के साथ मैं शावर के साथ आपको दे रहा हूँ यहाँ पे डाइवर्टर्स, ठीक है, ठंडे गर्म पानी के दोनों प्रोविजन यहाँ पे अपने पास अवेलेबल है। साथ ही साथ दे रहा हूँ आपको स्पाउट, ठीक है, और ये आ गया आपका टैप डायरेक्ट लाइन का। साथ ही साथ इसमें मैं अगर बात करता हूँ गीजर और एग्जॉस्ट की, तो वो मैं प्रोविजन आपको करके भी दे रहा हूं और ये दोनों चीजें लगाकर भी दे रहा हूं। तो आइए मैं आपको दिखा देता हूं इसके गीजर और एग्जॉस्ट। ये मेरे पास गीजर लगा हुआ है यहाँ पे मेरा, ठीक है, और ये मेरा एग्जॉस्ट आ गया है, दोनों वर्किंग कंडीशन है। और इसी के साथ मैं यहाँ पे आपको देने वाला हूँ वॉल हैंगिंग सीट।
वॉल हैंगिंग की वॉल हैंगिंग सीट देने वाला हूँ सिस्टम के साथ। और इसी के साथ यहाँ पे दोस्तों आ जाता है अपना वॉश बेसिन एरिया, यानी कि एक बाथरूम में जिन सब चीजों की जरूरत होती है वो सब चीजें अपने पास यहाँ पे पूरी होने वाली है। तो ये तो था अपना किचन, बाथरूम और ड्राइंग एरिया। अब चलते हैं दोस्तों अपने बेडरूम के अंदर, जो कि बहुत ही स्पेशियस हैं। पैंसठ गज के फ्लैट के बेडरूम साइज क्या होंगे ये आप अभी तक सोच रहे होंगे, तो मैं देर ना करते हुए आपको लेकर के चलता हूं अपने फ्लैट के पैंसठ गज के फ्लैट के बेडरूम की तरफ। तो आइए पहले मैं दिखाता हूं आपको इसका पहला bedroom. So welcome to my bedroom. बहुत ही शानदार बेडरूम है अपने पास, बहुत ही स्पेशियस बेडरूम है अपने पास। यहाँ पे हमने चीजों को लगा के दिखाया है कि क्योंकि लगा के दिखाने का मोटिव हमारा ये है कि आपको चीजें समझ आए कि आप किस तरीके से अपने बेड को, अपनी अलमीरा को, अपने घर के सामान को यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था मेरा छह बाय छह का पूरा बेड इसके अंदर जो मैंने यहाँ पे प्लेस किया हुआ है। साथ ही साथ इसके अंदर मैंने यहाँ पे अलमीरा के दोनों प्रोविजन दिए हुए हैं, देख सकते हैं ऊपर भी स्टोरेज है और नीचे भी स्टोरेज है। ठीक है, ये तो था दोस्तों मेरा बेड और अलमीरा। अब बात करते हैं इसकी खूबसूरती की, बेडरूम की खूबसूरती। बेडरूम की खूबसूरती के अंदर जो चार चांद लगाने आता है अपने पास, वो आती है अपनी ये पूरी वॉलपेपर। वॉलपेपर की मैं बात करता हूं तो दोस्तों वॉलपेपर पूरा का पूरा कंप्लीटली वॉशेबल वॉलपेपर है, बहुत ही खूबसूरत है और बेडरूम से पूरा कंप्लीटली अटैच और मैच हो रहा है। अब बात करते हैं इसके फॉल सीलिंग डिजाइन की। फॉल सीलिंग डिजाइन के अंदर आप देख रहे हैं कि मैंने एमडीएफ की यहाँ पे पूरी शीट लगाई हुई है, जिसके अंदर मैंने कोब लाइट का भी यूज किया है, जो कि इस बेडरूम के अंदर यानी कि एक अलग सा ही फील और एक अलग सा ही लुक दे रहा है। तो ये तो था दोस्तों अपने पास फॉल सीलिंग डिजाइन। अब फॉल सीलिंग के बाद जो इस बेडरूम की खूबसूरती को और बढ़ा रहा है वो है दोस्तों मेरी डिजिटल विक्टिफाइड टाइल्स। यानी कि मैंने यहाँ पे जो टाइल्स का यूज किया है, एक डिफरेंट कलर यूज किया है, डिफरेंट कलर यानी कि ग्रे और व्हाइट का मैंने यहाँ पे कॉम्बिनेशन लिया है और दोनों दोनों ही कॉम्बिनेशन बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं और दोनों बहुत मैचेबल भी हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये तो था दोस्तों मेरा एक बेडरूम, ये तो था मेरा फ्लैट का पहला बेडरूम। अब बात करते हैं अपने दूसरे बेडरूम की। पैंसठ गज के अंदर शानदार 2BHK के आठ आठ फुट के दरवाजों के साथ आपको मैं देने वाला हूं इस बेडरूम, इस फ्लैट का दूसरा बेडरूम। दूसरे बेडरूम का मतलब अभी तक आप सोच रहे होंगे वीडियो के अंदर कि मैंने आपको अटैच वॉशरूम नहीं दिखाया, तो ठीक सुना दोस्तों आपने, अटैच वॉशरूम अंदर है, दिखाऊंगा जरूर लेकिन थोड़ा सा टाइम लूंगा आपसे। अटैच वॉशरूम के साथ साथ खूबसूरत पीओपी के डिजाइन, खूबसूरत सी उसके अंदर बहुत खूबसूरत सी कुल्टिंग डिजाइन, बेड लगाया हुआ है, हर चीज की फैसिलिटी आज के टाइम पे हमारे अपने बेडरूम के अंदर, अटैच वॉशरूम बेडरूम के अंदर हमें तीन चीजों की जरूरत होती है, एक अलमीरा, एक अटैच वॉशरूम और एक बेड। ये तीनों ही चीजें मैं आपको अंदर देने वाला हूं। तो देर ना करते हुए दोस्तों चलते हैं अपने फ्लैट के सेकंड बेडरूम की तरफ। तो आइए, जैसा बताया बिल्कुल वैसा ही दूंगा, कोशिश करूंगा कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। तो आइए दोस्तों, Welcome to my bedroom. जैसा बताया बिल्कुल उसी तरीके का वैसा ही फ्लैट मैं आपको दे रहा हूँ। जैसा कि मैंने बताया यहाँ छः बाई छः का बेड है और यहाँ पे बहुत शानदार सामने के पैटर्न तैयार किया है, जिसके अंदर हम लोगों ने ऊपर पूरी फॉल सीलिंग रेडी करी है। फॉल सीलिंग के अंदर आप देख सकते हैं कि इसका व्यू कितना खूबसूरत नजर आ रहा है। ठीक है, अगर मैं आपको इसका व्यू एक बार दिखाना चाहूँ दोस्तों तो मैं अभी आपको छोटा सा क्लिप दिखाता हूँ इसके व्यू का। ये देखिए, माय गॉड, बहुत ही शानदार लग रहा है ये व्यू इसका। ये देखिए किस तरीके से ये व्यू पूरा, ये देखिए दोस्तों कितना खूबसूरत ये व्यू लग रहा है। मतलब रात के अंदर अगर हम इस फ्लैट के अंदर बैठते हैं तो मतलब ऑटोमेटिकली जो खूबसूरती, जो व्यू दिखता है ना, वो यहाँ पे नजर आती है। मतलब इसकी जो ब्यूटी है वो नजर आती है। ठीक है, इसी के साथ आ, चलते हैं दोस्तों इसका अटैच वॉशरूम देखने। जैसा मैंने बताया था बिल्कुल वैसा ही बताया मैंने, वैसा ही आपको देने वाला हूँ। कम अटैच वॉशरूम है, वॉल टू वॉल टाइल का काम किया हुआ है सारा, गीजर के प्रोविजन है, शावर लगा हुआ है, सीट लगी हुई है, ठीक है, और साथ ही साथ इसके अंदर डाइवर्टर स्पाउट, हर चीज की फैसिलिटी अवेलेबल है। विंडो दी हुई है, डोर दिए हुए हैं, स्प्लिट अपना विंडो एसी का कंप्लीटली प्रोविजन है दोनों बेडरूम्स के अंदर, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये तो था, ये था मेरा एक बहुत शानदार सा पैंसठ गज का 2-BHK Flat, जिसे मैंने अभी आपको पूरा दिखाया। ठीक है, कमेंट्स बॉक्स में प्लीज मुझे बताइएगा कि आपको मेरा ये पैंसठ गज का फ्लैट कैसा लगा। प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और हाँ, मेरा बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि उसी के थ्रू मैं आपको अपने नए वीडियोस की नोटिफिकेशन दे पाता हूं। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ मैं इस वीडियो को यही समाप्त करता हूं। इजाजत लेना चाहूंगा आपसे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।